सवाल आपसे यही है कि चलिए, आपने लोकसभा में तो प्रधानमंत्री मोदी ने चौके छक्के मारे, लेकिन आपने अधीर बाबू को पवेलियन ही क्यों लौटा दिया और आपने सस्पेंड भी करा दिया? बताइए।
मैं जरूर बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले एक बात कहूंगा, संसद जो है लोकतंत्र का मंदिर होता है और भारत माता पूजनीय है, हमारे जीने का मकसद है, आन बान शान है, हमारी पहचान है।
जी,
कोई छिछोरा संसद के पटल पर यह कहे कि भारत मां की हत्या हुई है तो भारत मां की हत्या करने वाला माइका लाल पैदा नहीं हुआ है, सबसे पहले बता दूं। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं जो आपने कही, जैसे गुरु वैसे चेला। गुरु आएगा 8 तारीख को, बैटिंग करेगा, छक्के मारेगा, हिट विकेट हो गया, 8 को आया ही नहीं। पता है क्यों? 12 बजे उठा, आंखें पोंछी, मम्मी बोलना है, कहे पार्लियामेंट तो चल रही है, आज बोलना था, कहे 24 घंटे और दे दो, थोड़ी तैयारी कर लेंगे। वैसे ही उनके चेले हैं। क्या बोला आप बताइए? हमारे देश के चुने हुए प्रधानमंत्री की तुलना रावण से कर दे, हमारे देश के प्रधानमंत्री जी के लिए अपशब्द कहें और अधीर रंजन चौधरी अपशब्द कहें।
लेकिन मैं, मैं एक सेकंड आपको रोक रहा हूं।
मैं केवल पहले मैं बात पूरी कर लूं प्लीज,
मैं एक मल्लिकार्जुन खड़गे ने बोला परमात्मा तो नहीं है नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने आज राज्यसभा में बोला।
उन पे भी आ जाएंगे, जो सबसे अहम है पहले वही बात बोलूंगा।
जवाब द, जी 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 जी
देश के प्रधानमंत्री वो हैं जिन्होंने जब कल देश को संबोधित किया, मरहम लगाई एक अभिभावक के रूप में और एक बात सबके दिल को छू गई। हमारी जो बहनें हैं जिनके साथ गलत हुआ है उनको इंसाफ मिलेगा और मणिपुर फिर से प्रगति के रास्ते पे चलेगा।
जी। ठीक है
राहुल गांधी वो बैट्समैन हैं जो हिट विकेट तो होते ही हैं, लेकिन प्रधानमंत्री जी बोल रहे थे और वो कह रहे थे डरना मत, डरना मत, और एकदम से भाग खड़े हुए।
ठीक है
ऐसा भगोड़ा आप मुझे बताइए भारत को चाहिए या नरेंद्र मोदी जी जैसा चाहिए जो अंगद के पैर की तरह एक बार रख देता है तो भारत केवल आगे बढ़ता है।
जी। ठीक है ठीक है। अलका लांबा, सवाल बहुत सीधा है। मौका आपके पास एक बड़ा मौका था सरकार को आईना दिखाने का, प्रयास भी करा विपक्ष की तरफ से, एक बड़ा प्रयास हुआ, लेकिन no confidence motion आप ही ने मांगा था, विपक्ष ने मांगा था, कांग्रेस के सांसद गौरव गोगोई साहब ने मांगा था, और उस no confidence motion में जब प्रधानमंत्री के बोलने का समय आया और प्रधानमंत्री बोल रहे थे तो वॉकआउट कर गए। बीजेपी अब कह रही है कि नॉकआउट हो गए थे इसलिए वॉकआउट करना पड़ा।
देश जानता है कि मणिपुर देश का अभिन्न अंग पिछले 100 दिनों से जल रहा है।
जी।
दो बेटियां सुप्रीम कोर्ट की दहलीज पर इस समय बैठकर न्याय मांग रही हैं। ये सच्चाई। और 17 दिन देश में मानसून सत्र चलता है, प्रधानमंत्री जी उस सदन में नहीं आते, मणिपुर नहीं जाते, उसकी चर्चा में नहीं, कराने से भागते हैं। ये आप भी जानते हैं कि अविश्वास प्रस्ताव एक बहाना था मोदी जी को संसद में लाना था और उसमें हम कामयाब हुए। प्रधानमंत्री जी मजबूर हुए। सत्रह दिन के बाद, सत्रह दिन का जो सत्र कल पहली बार आए और मणिपुर पर नब्बे मिनट तक वो सिर्फ एक मां भी नहीं बोला मणिपुर का, और मणिपुर के जख्मों में नमक रगड़ने का काम करता रहा उनका नब्बे मिनट का भाषण। और जैसे ही सदन में मणिपुर मणिपुर के नारे इंडिया के समूह से गूंजे, वो बाहर निकले, उसके बाद मणिपुर का मां बोला गया।
जी।
आज अगर ये किन के लिए किन शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं, आज दुर्भाग्य देश का गृह मंत्री एक तड़ी पार है जिसे गुजरात से बाहर उठाकर फेंक दिया गया था। आज देश की सत्ता गृह मंत्री उसके पास है और वो तड़ी पार मणिपुर जलते हुए की विफलताओं को अपने ऊपर लेने की बजाय आज वहां पर खड़े होकर श्री
जी जी।
उत्तर दे,
राहुल गांधी जी, इंदिरा गांधी जी, नेहरू जी के ऊपर इतिहास पे कीचड़ उछालने का काम कर रहे हैं। प्रधानमंत्री जी आज भी कहेंगे संवेदनशीलता दिखाइए, सौ दिनों से मणिपुर जल रहा है, हिम्मत
ठीक है, ठीक, जी।
मैं उत्तर दे दूं?
दिखाइए, जाइए। साठ हजार लोग कैंपों में है, युवा बंकरों में है वहां पर, और वहां पर खून कत्लेआम अभी भी कल सामूहिक बलात्कार हुआ है, कल भी हुआ है, दोनों बेटियां बैठी हैं।
नहीं, इसके जी
नहीं, एक एक मिनट, मैं उत्तर
दुर्भाग्य
जी
दे दूं,
है जो प्रधानमंत्री बेटी बचाओ का नारा
जी जी जी।
मैं समझता हूं,
देते हैं, और एक बार भगोड़ा कौन है?
देखिए, जी।
सत्रह दिन से जो पार्लियामेंट में नहीं आया, भगोड़ा वो है।
अब मैं उत्तर दे दूं?
मणिपुर जो नहीं जाता,
ठीक है, हो गया, हो
ठीक है, जी।
भगोड़ा वो है।
गया, सुन लिया सबने।
देश छोड़कर फ्रांस, रूस, अमेरिका जा जाकर डायमंड गिफ्ट करता,
जवाब जवाब हो गया। अल, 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 अलका जी अलका
सुनिए,
भगोड़ा वो है।
जी, मेरा Gaurav Bhatia रिप्लाई।
गृह मंत्री अमित शाह जी के लिए इन्होंने जिन शब्दों का प्रयोग किया ये दिखाता है इनकी आस्था सर्वोच्च न्यायालय में है नहीं, क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय ने उनको क्लीन चिट दी है। और इनके लिए अर्ज किया है राहुल गांधी, अब बीच में ना बोले,
और हमारे नेता जिनकी
अब आप आप बीच में ना बोले,
अगर बीच में बोलेंगी आपकी जिम्मेदारी है, आप बोले,
सदस्यता आपने रद्द की, सुप्रीम कोर्ट ने उस
आप बीच में ना बोले।
चिल्लाती रहे,
एक
मोहब्बत की दुकान को वापस संसद
चिल्लाइए,
अलका जी, आप दोनों ही हैं, वो अपनी बात, आपने आपने उनको तड़ी पार बोला, उन्होंने कहीं टोका।
पहुंचाया, आपने उनके लिए क्या शब्द इस्तेमाल किए थे? यहाँ का युवा बैठा जानता है।
यही हालत है इनकी, यही हालत है,
सबसे पहले ये बोले और किस नेता के लिए किस गंदे नीच शब्द का इस्तेमाल इन्होंने किया, ये ये जानते हैं।
अच्छा जी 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 जी, नहीं नहीं, ओके ओके, वो कह रहे शुरुआत आपने करी तो फिर उन्होंने बोला कि शुरुआत आपने
शुरुआत इन्होंने की थी, मुंह तोड़ जवाब देना मेरा विपक्ष का धर्म है, देंगे।
वो पता है।
शुरुआत इन्होंने की थी या नहीं, ये युवा जानता है।
करी तो जवाब मिलेगा। ओके ठीक है, आपने जवाब दे भी दिया, जवाब आपने दे भी दिया, जवाब Gaurav Bhatia.
देखिए, बड़े बताते थे कि बराबरी जो है हमेशा जो आपके कद का हो उससे करना, वरना कीचड़ में तो बहुत से जानवर हैं जो खेलते हैं, खुद भी गंदे होते हैं, दूसरों को भी गंदा करते हैं। मैं जो अर्ज कर रहा था वो राहुल गांधी, अधीर रंजन चौधरी के जो शब्दों का प्रयोग है हमारे देश के प्रधानमंत्री, उसके लिए कर रहा था। ना मैं गिरा ना मेरी उम्मीदों के मीनार गिरे, लेकिन मुझे गिराने में कुछ लोग बार बार गिरे। ये है कांग्रेस पार्टी जो केवल गाली देती है। अरे गृह मंत्री जी वो हैं, सत्तर साल अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटा नहीं पाए, शेर की तरह दहाड़े, हटा के दिखा दिया। ये कहते थे हटा के दिखाओ, हटा के दिखाओ, अब कहते कैसे हटा दिया, क्यों हटा दिया, नहीं हटाना चाहिए था। दूसरी बात मैं पूछना चाहता हूं, लोकतंत्र का मंदिर है, ये युवा बैठे हैं, आप बताइए कोई नेता फ्लाइंग किस दे रहा हो, फ्लाइंग किस, अब बताइए ये हंस रही है, देख रहे हैं आप, मतलब एक महिला होके आप सोचिए, छिछोरा नहीं, एक एक मिनट, मैं मेरी बात हो जाए फिर आप सवाल पूछिएगा, कोई जल्दी, आप कहीं जाना है आपको?
नहीं तो इसमें तो हाँ मैं जी।
मुझे
नहीं नहीं, मुझे क्यों जाना भाई?
ये किसी
नहीं जाना है। हाँ रुकिए
कार्यक्रम मेरा, मैं चला जाऊँगा।
गलतफहमी में ना रहे, ये किसी गलतफहमी में ना रहे।
रुकिए रुकिए, हाँ हाँ रुकिए, अभी रुकिए, सुनिए,
तो गौरव भाई हमें बाहर निकालने को उतारू है, ऐसा क्या कर, ऐसा क्या हो गया?
कभी हो ही नहीं सकता।
आपने बोला आप भी बाहर जाना चाहते हैं क्या?
मैं आपको बता दूं, जिस महफिल में amish devgan नहीं होगा उस महफिल में रौनक नहीं होगी, रोशनी नहीं होगी, याद रखिएगा।
चलिए।
मैं आपको निकाल नहीं रहा, मैं कह रहा हूं मेरी बात पूरी हो जाए।
जी।
सुनिए, 2018 no confidence motion लाए, उसके बाद एक ऐसा भाषण जिसको समझने के लिए हर व्यक्ति पूछ रहा था ये बोले क्या है तिरपन साल के अपरिपक्व बालक, और आंख मार दी पार्लियामेंट में, लोकतंत्र के मंदिर में।
जी।
2023 आई है, no confidence motion लाए, इज्जत अभी बीच बीच में, अभी बीच में, प्लीज प्लीज शांत करा लीजिए अमीश जी, मैं बार बार विनती करता
मणिपुर पे बोलते हुए राहुल गांधी जी ने ऐसा कुछ नहीं कहा और मणिपुर की दर्द को उन्होंने बताया,
ठीक है, अब आप
रहूंगा।
पंद्रह मिनट चार
अब उनको तीस सेकंड दे दीजिए, फिर मैं
अरे मेरी
मिनट दिखाया,
आपको मौका दे।
बात तो पूरी मतलब आप, अरे आज कैसी बात
चार नहीं, ये झूठ पे झूठ बोल रहे हैं। और युवाओं
नहीं
कर रहे,
को कहेंगे
नहीं,
मतलब मैं अपनी बात कर रहा हूं, कह रहे तीस
इनकी एक एक बात को
अरे अरे
सेकंड उनको दे दीजिए।
जांच लीजिएगा,
एक, एक सेकंड, अलका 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 जी, ये अपनी,
आप पहले उनको, चलिए एक एक शिष्टाचार मैं दिखाता हूं, एक शिष्टाचार मैं
अंध अंध भक्त बनकर इनके कहे को सच मत मान लीजिएगा।
अरे ठीक, अच्छा मैंने मैंने तो एक कानून बनाया, आप दोनों माने ना।
दिखाता हूं। मैं अपनी साथी बहन से पूछना चाहता हूं,
आप उनसे दो
अच्छा ठीक है,
ये
मिनट का जवाब चाह
तीस सेकंड, तीस सेकंड,
हाँ
रहे थे, वो पूरा वक्तव्य दे रहे, मैं अपने
मैं एक सेकंड, एक कानून बनाया हमने तीस
बीच में क्यों
बारी के
तीस
बोल रहे हैं?
इंतजार में रहूंगी, एक घंटे का
सेकंड का, तीस तीस सेकंड का कानून बनाया।
मैं कह रहा हूं आपसे एक मेरी विनती है।
प्रोग्राम खत्म हो जाएगा।
ठीक, अब देखिए 2018 में मैंने बताया कि लोकतंत्र के मंदिर में आंख मारी, थोड़ी बची कुछ ही इज्जत थी वो भी मिट्टी में मिल गई थी।
हमारा जो हक है हमें वही मिल जाए।
2023 आया, भाषण दिया, कह रहे घुटनों में दर्द हो रहा है और मुझे बहुत पीड़ा है, तेल लगाने की बात करने लगे, क्या क्या करने लगे, और हवाई चुंबन दे रहे हैं। और हवाई चुंबन पे बिहार की इनकी एक विधायक है नीतू सिंह, उन्होंने क्या कहा है, पूरी कांग्रेस शर्मसार हो जाएगी। वो कहती है राहुल गांधी के पास लड़कियों की कमी नहीं है, अगर फ्लाइंग किस देना होगा तो किसी लड़की को देंगे, 50 साल की बुढ़िया को क्यों? ये सोच है इस पार्टी की, आप सोचिए। और दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी जी हैं जिन्होंने बताया कि हमारी बेटियां हैं उनको इंसाफ मिलेगा, प्रगति के रास्ते पे दोबारा चलेगा प्रदेश।
जी जी
और तीसरी बड़ी बात जो उन्होंने कही, पूरा देश जो विपक्ष संसद छोड़ चुका है वो भी आपके साथ खड़ा है।
जी गौरव जी
आप चुनिए आपका भविष्य किसके हाथ में सुरक्षित है, ये आपको तय करना।
गौरव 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 हुआ। अब आपने अब आप आपने आपने बोला ओके। अब अलका जी की बारी है और मेरा निवेदन है अब आप भी बीच में ना बोले। ओके अलका जी, बड़ा पॉइंटेड सवाल है। ये पूरा मामला, ये जो किस का किस्सा है, इस फ्लाइंग किस का जो किस्सा है, इसमें कांग्रेस को उलझा दिया गया या फिर आपको लगता है क्योंकि कुछ तस्वीरें भी सामने आई जिसको BJP के नेताओं ने ट्वीट करा, रविशंकर प्रसाद ने बोला, स्मृति ईरानी ने बोला और भी BJP के बड़े सारे नेताओं ने बोला, अनुराग ठाकुर ने बोला, क्या कहना चाहती हैं आप? क्या आपको लगता है कि उनको और प्रियंका चतुर्वेदी जो एक एमपी हैं उन्होंने बोला it was gesture of love, K C Venugopal जो कि कांग्रेस पार्टी के बहुत बड़े नेता हैं, उन्होंने बोला कि it was a gesture of love और इसमें इस, इसको ज्यादा रीड नहीं करना चाहिए। क्या आपको लगता है कि संसद में ये मिस्टेक हो गई?
मैं फिर कहूंगी ये मुद्दा आपके लिए है, देश के करोड़ों युवाओं के लिए आज भी मुद्दा है बेरोजगारी। देश का प्रधानमंत्री से वो सुनना चाहते थे उनके 2 घंटे 13 मिनट के भाषण में कि एक बार बेरोजगारी पर बोल दीजिए, हर साल 2 करोड़ नौकरियां, 9 साल में 18 करोड़ नौकरियां, मैं बेरोजगार हूं, एक शब्द नहीं बोला। उम्मीद करते थे कि बोले महंगाई के ऊपर। आज विश्व में कच्चे तेल की कीमतें गिरी हुई हैं, आज पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़े हुए हैं, एलपीजी गैस के दिलम, दाम बढ़े हुए हैं, टमाटर छोड़ दीजिए, खाने की चीजें, एक महंगाई का मां नहीं बोला है। कश्मीर का 370 कहते हैं हटा दिया ना, राष्ट्रपति शासन लगा दिया ना, दो टुकड़े करके उस पे आपने केंद्र शासित राज्य बना दिया, सब कुछ सही है। चुनौती देती हूँ, 5 राज्यों के चुनाव आ रहे हैं, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मिजोरम और तेलंगाना के। जम्मू कश्मीर का चुनाव करा दीजिए, लोकतंत्र की बहाली करा दीजिए।
जी
कब तक कठपुतली बनाकर आप जम्मू कश्मीर का खेल करते रहेंगे?
तो मैं उत्तर दे दूं?
और जहां तक बात आती है आंख मारो, मारी, अरे भारत माता एक एक कर कर मारी जा रही है मणिपुर के अंदर।
2018 की बात है,
अब वो
भारत माता जो बेटियां हैं, लोगों ने उन बेटियों को जो सामूहिक बलात्कारी लेकर भाग रहे थे, कहां से गए थे? पुलिस स्टेशन से वो बेटियों को वहां से ले जाए। ये सच्चाई है। गृह मंत्री, प्रधानमंत्री का सवाल, ये वीडियो वायरल कब हुआ? लोकसभा से पहले हुआ। अरे लोकसभा से पहले ना होता गिरफ्तारी होती, प्रधानमंत्री जी इस पे बयान देते।
ठीक है
ये वायरल वीडियो नहीं,
मैं आप उत्तर दे दूं।
जी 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 अलका, अलका जी आपने you got your time Alka ji, you got your time जी।
प्रधानमंत्री जी को बयान देने पर, पहली गिरफ्तारी करने पर जो है वो बेनकाब किया। लास्ट, लास्ट बेटी बचाओ की बात कर रहे हैं। हरियाणा की बेटियों की एफआईआर किसके कहने पर हुई? सुप्रीम कोर्ट ने कहा तब हरियाणा की हमारी पहलवान बेटियों की एफआईआर, रेसलर की एफआईआर होती है।
रेसलर्स की जी जी
बिल्किस बानो के अपराधियों को इन्होंने बलात्कारियों को, हत्यारों को छोड़ा।
आप बोलिए Gaurav Bhatia.
6337 पूरे भारत में कोई प्रदेश है जहां सबसे ज्यादा बलात्कार होता है। जनसंख्या के आधार पे उत्तर प्रदेश से 6 गुना ज्यादा तो राजस्थान है। वो बेटियां, वो माताएं कह रही हैं राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा कब आएंगे राजस्थान?
25 के 25 राजस्थान के सांसद इनके हैं। बलात्कारी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के पकड़े गए हैं।
अलका जी, अलका जी शांत, अलका जी,
जिन 4 लोगों ने बलात्कार बेटियों का किया, बेटियों को पता होना
आए भाई,
अलका जी चर्चा भी हो जाए थोड़ी।
चाहिए अपराधी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के थे। जब इन्हें पता लगा
अच्छा ठीक है, ठीक है,
मैं
इन्होंने उन बेटियों की लड़ाई छोड़ दी,
तो पकड़िए ना अगर अखिल, अगर एबीवीपी के
ये गलत बात है अमीश जी, मैं
मुद्दा खत्म हो गया,
थे तो
पूरे कार्यक्रम में
मुद्दा खत्म हो गया।
पकड़िए उनको। Okay Gaurav Bhatia, Gaurav Bhatia, Gaurav Bhatia, let Gaurav Bhatia make his point.
जहां पर अपराधी भाजपा से जुड़ा हो इनके लिए मुद्दा खत्म हो जाता है।
Gaurav Bhatia, sharp, sharp rebuttal, sharp rebuttal, then Syed Jawad.
शाह ही कोशिश कर रहे हैं, शाह वो बीच में आ जाती है बार बार, क्या करे आप
मैं सच्चाई बताती हूँ जी इन्हें
अच्छा ठीक है, पर आप अपनी टर्न
बताइए,
कि जिन
में बोलिए ना,
इतना बौखलाई हुई है मतलब।
राजस्थान की बेटी के बलात्कार की ये बात कर रहे हैं उसके अपराधी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के निकले।
आपके बीच में नहीं बोले गौरव। अच्छा अच्छा ठीक है, अब मुझे आना पड़ेगा क्योंकि आप ती-, अब Gaurav Bhatia, आप अपनी
अब बोलिए इनसे,
धन्यवाद, thank you, हाँ धन्यवाद।
बात करो आपके बीच में गौरव नहीं बोले। 30 सेकंड गौरव भाटिया।
अब महिलाओं पे मैं ये भी कहना चाहता हूं, अशोक गहलोत कहते हैं कि जो बलात्कार की कंप्लेंट आती है आधी फर्जी हैं। एक मंत्री वहां है, वो कहते हैं कि ये मर्दों का प्रदेश है राजस्थान, बलात्कार ज्यादा है तो क्या हुआ? दिव्या मदेरना इनकी एमएलए कहती है मैं सुरक्षित नहीं हूं, वहां की महिलाएं क्या होंगी?
मैं भारत की बेटी राजधानी दिल्ली में रहती हूं, मैं सुरक्षित नहीं हूं।
छत्तीसगढ़, शांत करा लीजिए, मैं अभी जी प्लीज शांत, इनको पता ही नहीं है।
अगर कोई बेटी अपने आप को कहे मैं सुरक्षित नहीं हूं तो उसे कांग्रेस का देखिए, उसे इसका देखिए।
अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, पर दिव्या मदरेना तो आपकी
ये सच्चाई है।
अरे
विधायक है।
हर भाई हर पिता
शांत कराइए भाई,
अच्छा ठीक है,
जानता है हिंदुस्तान में बेटियां सुरक्षित
ऐसा मैं अपनी बात पूरी करना चाहता हूं, मैं क्या चिल्लाऊं इन पे?
ओके ओके ओके, अलका जी, अलका जी, अ-, अ-,
नहीं हैं। खोखले नारे दिए गए लाल किले की
माता, माता जी, माता जी
अल-, अल-, अलका जी।
प्राचीर से बेटी बचाओ, बेटी बचाओ।
माता जी फ्लाइंग किस देने वाला राहुल गांधी ना आ जाए, ऐसे मत करिए प्लीज, अच्छा नहीं लगेगा।
नफरत की दुकानें खोलने वालों को मोहब्बत की दुकानों का नहीं मालूम है।
राहुल गांधी फ्लाइंग किस देता है, हमारी बहन कुछ बोल ही नहीं रही।
आज हर छोटे से बच्चे को,
अब चलिए सुनिए
ठीक है
बच्ची को फ्लाइंग किस
अमीर जी, मैं अपनी बात पूरी कर लूं प्लीज,
आप अपनी बात, अच्छा ओके अलका जी, आप, आप मेरी सम्मानित मेहमान है, मैं निवेदन ही कर सकता हूं।
मुद्दा नहीं है। आ जाइए, चुनौती देती हूँ, पूर्ण बहुमत से वापस लौट रही है राजस्थान में कांग्रेस।
ठीक है अलका जी, Alka ji let's follow the protocol कि कोई किसी के बीच में ना बोले।
thank you.
Gaurav Bhatia आप नहीं बोले, बोली बोली बोली, नहीं नहीं,
मैंने तो बोला भी नहीं, अगर आप कहें तो मैं माफी भी मांग लूं, बहन है, मतलब फ्लाइंग किस वाला मुद्दा उठाया, दर्द हो गया ज्यादा, शायद राहुल गांधी को बचाना जरूरी है, अपनी इज्जत से कोई मतलब नहीं है, शर्म आनी चाहिए।
ये कमल का जो कीचड़ है वो निकालिए दिलों से, निकालिए ये दिलों से।
पर, पर ठीक है, ओके Gaurav
शांत शांत सुनिए,
ये
Bhatia, Gaurav Bhatia.
दूसरी बात
इक्कीसवीं सदी के भारत को कहाँ उलझा रहे हैं, कहाँ उलझा रहे हैं।
अच्छा, फ्लाइंग किस का मुद्दा बीजेपी के लिए इतना जरूरी क्यों है? कांग्रेस के लिए क्या मणिपुर से भी जरूरी फ्लाइंग किस है?
शिवराज सिंह चौहान जी का फ्लाइंग किस
मैं बताता
जवाब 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 जवाब।
देखिए, बेटियां खड़ी हैं पब्लिक में, शिवराज सिंह जी फ्लाइंग किस दे रहे हैं।
ओके अलका जी, सवाल पूछा उनसे, क्या ये हवाई चुम्बन ज्यादा जरूरी है मणिपुर से?
मुद्दा ये है, ये मुद्दा है जिसे बनाया जा रहा है सिर्फ आपके मुद्दों से भटकाने
आता हूं आपके पास।
हूं, धन्यवाद।
के लिए कि आप
अच्छा ठीक है,
संसद
बेरोजगारी, महंगाई, अराजकता, अधिकारों पे बात ना करें।
ओके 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 सर, सर बोलिए आप।
किसी, किसी भी महिला की तरफ हवाई चुंबन देना अपने आप में अमर्यादित है। यह दिखाता है कि आप भारतीय संस-,
वीडियो देखिएगा जूम करके, राहुल गांधी जी ने ऐसा नहीं किया और जिसे ये कह रहे
चल रहा है वीडियो, चल रहा है वीडियो।
भारतीय संस्कृति से ये अभी जी मैं रिक्वेस्ट आपसे कर रहा हूं,
हैं उस समय स्पीकर, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला जी की तरफ उनका चेहरा था। इनको आदत है कि एक
नहीं, आप, आप, आप रिक्वेस्ट
आपके पास कोई
झूठ बोलेंगे,
करें और मैं आपकी
टेप है?
बार बार बोलेंगे,
रिक्वेस्ट फॉरवर्ड भी कर रहा हूं। आप मेरी,
टेप, टेप है तो लगा दीजिए।
ये तब तक बोलेंगे जब
आप मेरी कंपल्शन भी समझिए, मैं तो निवेदन ही
आए भाई,
तक इनका झूठ
कर सकता हूं।
अच्छा जनता आप बताइए, अच्छा लगता है ऐसे कोई महिला, मतलब अच्छा लग रहा है?
लोगों को सच ना लगने लग जाए, जब तक लोगों को सच ना लगे।
बताइए, आप ही बता दीजिए।
ए, ए, एक, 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 एक करके, एक, एक करके, एक, एक करके, एक, एक करके, एक, एक, ओके, ओके, Gaurav Bhatia.
चलिए इनको च-, आईना दिखाइए।
आईना तो देश आपको 2024 में दिखाएगा।
अरे भाई ऐसे बोल रहे हैं, एक बार आईना इनको ऐसा दिखाया था, ये विधायकी का चुनाव
अच्छा, अच्छा, एक, एक सेकंड, एक सेकंड।
50 साल इस
लड़ी थी, हार गई थी,
आप लोग,
देश ने हमें सत्ता में
जमानत
आप, मैं आप, आप
बिठाया है,
जब्त हो गई थी, ये इनको आईना दिखाया,
एक्सपर्ट से पूछता हूं, आप लोग कैसा डिबेट चाहते हैं?
50 साल इसी देश ने हमें सत्ता सौंपी।
आप, आप कैसा डिबेट चाहते हैं?
बहुत बुरा।
सब अपनी बात को रखिए शांति से।
बिल्कुल, देखिए Gaurav Bhatia साहब, खामोशी जो होती है ना, वो आपकी गलती एक्सेप्ट करने की अलामत होती है। मणिपुर पर आप इतने वक्त से नहीं बोले, माननीय प्रधानमंत्री जी नहीं बोले, ये अलामत थी कि उन्होंने अपनी गलती एक्सेप्ट कर ली। और दूसरी बात बताऊं, राहुल गांधी साहब वो हैं, जब मणिपुर जाते हैं तो मणिपुर का दर्द वो अपने सीने से लगा करके उन बहन और बेटियों के आंसू जो गिरते हैं उनको साझा करते हैं। और माननीय प्रधानमंत्री जी का ना जाना और सदन में आकर के नहीं, फ्लाइंग किस से इतनी तकलीफ कि पूरी भारतीय जनता
और फ्लाइंग किस पर आपका कोई कमेंट?
ये लीजिए, अब मैं उत्तर दे दूं जरा, मेरे से पूछा
पार्टी एक फ्लाइंग किस पे गिर पड़ी। अगर पॉजिटिव जेस्चर को इतना नेगेटिव लिया जा रहा है और इतनी ओछी राजनीति के ऊपर आ रहे हैं, तो
पॉजिटिव जेस्चर। अच्छा,
ये गंदगी आपके
राजनीति का स्तर ये कहां ले
अरे
यहाँ है, ये गंदगी आपके
जाना चाह रहे हैं? सुन लीजिए ये,
ए, ए, आप एक सेकंड, एक सेकंड, यही बोलो
यहाँ है। 21वीं सदी का युग है।
ये और आपको बताऊं, राहुल गांधी साहब जब भारत जोड़ो यात्रा पर निकलते हैं तो बड़े से बड़ा बुजुर्ग आदमी
sir, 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 madam, madam,
एक, एक मिनट, चलिए मैं उत्तर
उनके सीने से आकर के लगता, अपना दर्द बयान करता।
ठीक,
राहुल गांधी जी जब भारत जोड़ो यात्रा पर होते हैं, नौजवान उनके सीने से लग करके अपना दर्द बताते हैं।
दूंगा और कुछ कहूंगा। शांत हो गया, हाँ हाँ पता, ठीक है।
राहुल गांधी साहब जब भारत जोड़ो यात्रा पर होते हैं तो किसान उनके सीने से लग करके अपना दर्द बयान करते हैं।
अमीर जी प्लीज
जी, जी, जी,
और कल माननीय प्रधानमंत्री जी कह रहे थे किसानों के साथ जो रुपाई करी राहुल गांधी साहब ने, उसका मजाक बना रहे थे माननीय।
ठीक है, जवाब, जवाब, जवाब। Gaurav Bhatia, Gaurav Bhatia आपसे।
सुनिए।